हेलो दोस्तों कैसे आप आसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं सुरेश एक बार फिर से सुरेश एकाडेमी में आपका स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं I.C.A.R. I.A.R.I. Technician T1 के लिए टायर 2 का जो एक्जाम होने बाला है आठ जनवरी को उसके लिए चनरल नौलिज अर्थात सामान अध्यन के Most Expected Question दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था जो मैंने सिलेवस इसका डिस्कस किया था टायर 2 वाला उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 24 दिसंबर से हम आपकी किलास स्टार्ट करने वाले हैं टायर 2 के लिए दोस्तों जैसा कि आपको पताया इससे पहले जो इसका टायर 1 हुआ था पहला वाला एक्जाम हुआ था उसके लिए भी हम एक्सपेक्टिड कोस्टन की सीरिज लाया थी जिसमें केवल दो-दो किलास मैंने कराई थी सारे सब्जेक्ट की जीके की मैथ की सोस दिया होगा तो सारे एक्जाम में एक एक दो-दो कोस्टन उन क्लासिस से जैसे के तैसे आएं इसके अलावा जो मैंने महरातन क्लासिस कराई थी उससे भी जैसे के तैसे कोस्टन आपके टायर 1 के एक्जाम में आया थी दोस्तों तो इसलिए मैं जो इसका टायर 2 एक्जाम ह आ गया हूं दोस्तों तो शुरू करते हैं आज की क्लास दोस्तों यह रहां आपका पहला कोस्टन कोस्टन नमबर एक जो कि आपकी प्रक्षा की द्रश्टी से बेहर इंपोर्टेंट अर्थात एक्सपेक्टड होने बाला है दोस्तों देख लेते हैं पहला कोस्टन क्या कह र है दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको बता दू यह जो 1930 में एक यात्र चली थी महत्मा गांधी जी के द्वारा कौन सी दोस्तों जिसे हम कहते हैं दांडी यात्रा वो कहां से कहां तक चली थी दोस्तों सावरमती आसरम से सावरमती आसरम से दांडी तक यात्र चली थी दोस्तो जो की 322 किलो मीटर था सावर मती से दाड़ी कितना था दोस्तो 322 किलो मीटर था और अगर हम इसे मील में देखें तो ये लगवा 200 मील के करीब ये दूरी थी तो सावर मती आस्रम से दाड़ी यात्रा दाड़ी तक ये यात्रा चली थी जो कि महत्मा गांधी की नित्रत में चली थी जिसमें 79 79 प्लस एक एक खुद गांधी जी और 79 अर्थाच 89 अनुयों के साथ ये यात्रा शुरू की गई थी सावर मती से दांडी तक तो दोस्तो जब ये दांडी पहुँच गए थे महत्मा गांधी जी 79 अनुवाईयों के साथ तो इन्हों ने यहाँ पर जाकर क्या किया था दोस्तो नमक कानून को तोड़ दिया था क्या किया था दोस्तो नमक कानून को इन्हों ने तोड़ दिया था बहाँ पर पहुँचके दोस्तो यह जो यात्रव ही थी ये कब ही थी दोस्तों तो मैं आपको पता दूं इस सावरमती आसरम से 12 मार्च 1930 को ये स्टार्ट ही थी और उसके बाद 6 अप्रेल अर्थाप 6 अप्रेल 1930 तक ये यात्रा चली थी कब तक भी दोस्तों ये 12 मार्च से 6 अपरेल तक यात्रा चली थी दोस्तों और दोस्तों इसमें 79 प्लस एक खुद गांधी जी टोटल 80 लोग थी 79 अनुवाई और एक खुद गांधी जी और महाँ पर पहुंचकर इन्हों ने क्या किया था नमक कानून थोड़ा था दोस्तों जो यात्रा सावरमती आसरम से दांडी यात्रा जो चली थी उसी यात्रा के दोरान महत्मा गांधी जी के दोरा 1930 में ही क्या सुरू किया गया था सबने अबग्या आंदोलन सुरू कर दिया गया था कौनसा सबने अबग्या आंदोलन सुरू कर दिया गया था तो इस question का जो right answer ह जाएगा वो हो जाएगा option number D सबने अबग्या आंदोलन 1930 में महत्मा गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था इनके नित्रत में शुरू किया गया था दोस्तो इसका जो right answer हो जाएगा option number D इसके साथ ही दोस्तो जो पहला दिया है भारत छोणो आंदोलन तो जो भारत छो हुआ था दोस्तो इसके साथ ही खिलापת आंदोलन जो है यह 1919 में किसके नेत्रत में हुआ था दोस्तो यह सोकत अली क्यों भी दोस्तो सोकत अली और मुहमुध अली के नेत्रत में सुरू किया गया था आसायोग आंदुला और दोस्तों 1930 में जो महात्मा गांदी की दौरा शुरू किया गया था वो किया गया था सबने अबग गया आंदुला तो इस question का जो right answer हो गया option number D हो गया दोस्तों और दोस्तों अभी जो मैंने आपको explanation दिया था समझाया था वो अगर आपको समझ नहीं आया कोई सब्ल तो आप इसको इस type से लिखा हुआ देख सकते हैं तो दोस्तों मैं ऐसा ही explanation सारे questions का लेकर आया हूँ दोस्तों आपके लिए तो दोस्तों अगर आपको explanation पसंद आया है और आपको ऐसा लग रहा है कि जिस type का मैं explanation दे रहा हूँ वो केवल एक question ही नहीं लग 6-7 question को cover कर रहा है और आपको लग रहा है कि इस type के question आपके exam में अथा technician T1 के try 2 का जो exam है उसमें आ सकते हैं तो आप क्या करेंगे दोस्तों class को क्या करेंगे like करेंगे अपनी दोस्तों के साथ share करेंगे और अगर आप चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को क्या कर लेंगे subscribe जरू कर लेंगे जिससे की हमारी latest वीडियो आप तक तुरंत ही पहुंच आए जैसे ही हम चैनल पे डालें तो दोस्तों यह रहा next question question number 2 यह रहा आपके सामें दोस्तों सम्मिधान की प्रस्ताबना में सम्मिधान संसोदन के द्वारा किन सब्दों को जोड़ा गया तो सम्मिधान की प्रस्ताबना है उसमें संसोदन किया गया था तब कौन से सब्द जोड़े गयते और किया गया था या नहीं किया गया था संसोधन यह हमें पता होना चाहिए दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह जो सम्मिधान की प्रिस्ताबना है प्रियम्बल आफ कॉंस्टिटुइशन जो है इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों इसे हम सम्मिधान की संब्धान की कुंजी भी कहते हैं दोस्तों क्या कहते हैं दोस्तों संब्धान की कुंजी कभी-कभी पेपर में जो है कोश्चन आ जाता है क्या आ जाता है संब्धान की कुंजी किसे कहा जाता है संब्धान की कुंजी किसे कहा जाता है सम्विधान की आत्मा किसे कहा गया है दोस्तों तो सम्विधान की आत्मा जो कहा गया है वो कहा गया है आर्टिकल 32 को आर्टिकल 32 जिसमें सम्विधानिक उफचार की बात की गई है आर्टिकल 32 को बियार अम्बेटकर की दोवारा सम्विधान की आत्मा कहा गया है दोस्तों इसके साथ ही अब दोस्तों हम फोर कर लेते हैं इस question के बारे में बात तो दोस्तों 1976 में 42 संभिधान संसोधन हुआ था 42 संभिधान संसोधन हुआ था 1976 में जो की कब लागू हुआ था दोस्तों 1977 में लागू हुआ था तो दोस्तो इस जो सम्मिदान संसोधन हुआ था ब्यालिस्मा इसमें जो प्रस्ताबना थी उसमें संसोधन किया गया था पहली बार किया गया था और आखरी बार किया गया था मतलब कह सकते हैं अब तक केवल एक बार ही प्रस्ताबना में संसोदन किया गया है दोस्तों तो इस संसोदन में क्या किया गया था दोस्तों जो प्रस्ताबना है उसमें तीन नए सब्दों को जोड़ा गया था कौन-कौन से सब्दों को जोड़ा गया था भी पंतनिर पेक्ष को समाजवात को अखंडता को अर्थात इन तीनो सब्दों को जोडा गया था तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number D हो जाएगा तीनो सब्दों को सम्दान की प्रस्ताबना में सम्मिदान संसोदन की दारہ जोडा गया जो की 42 में एक नय भाग जोडा गया था 4A कौनसा भी दोस्तो 4A एक नए भाग को जोड़ा गया था और दोस्तो कई बार question पूँच लिया जाता है exam में कि जो 42 में संभिधान संसोदन है इसे क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है दोस्तो लगू संभिधान भी कहा जाता है तो लगू संभिधान किसे कहा जाता है दोस्तो 42 में संभिधान संसोदन जो कि 1976 में हुआ था इसे कहा जाता है और यह 1977 में क्या हुआ था लागू हुआ था दोस्तो इस question का जो right answer हो जाता है वो हो जाता है option number D D will be the right answer दोस्तों तो आगे बढ़ते हैं next question और इसका भी explanation यह दे को मैंने लिखके रखा है दोस्तों आप देख सकते हैं अब देख लेते हैं next question question number 3 क्या कह रहा है देख लेते हैं हाल ही में ICC ने पुरुस cricket बिस कब 2030 के लिए किसे basic राज़दूत नामित किया है तो दोस्तों जैसा कि अभी आपका बल्ड कप हुआ था आपका cricket बल्ड कप अभी एक महने पहले हुआ था तो इससे related कोई ना कोई question आ सकता है क्योंकि आपको पता है current event से related भी question आपके exam में आने वाले हैं दोस्तों तो यह आपके लिए important हो जाता है actually मैं जितने question में लेकर आया हूँ सारे ही expected है प्रेक्षा की दरश्टी से बहुत ज़्यादा important होने वाले हैं दोस्तों तो एक एक question को आप अच्छे से देखिएगा और उसके explanation को जरूर सुनिएगा जिससे कि अगर यह question ना से इससे related कोई question आ गया तो मैं जो explanation दे रहा हूँ दोस्तों उससे आपका cover हो जाने वाला है दोस्तों इस question का जो right answer है जो राश्टीय राजदूद बैस्रुग राजदूद नामित किया गया था वो किया गया था सचिन तेंदूलकरजी को किसे किया गया था भी सचिन तेंदूलकरजी को आप क्योंकि दोस्तों ICC की बात हो रही इसमें तो ICC की बारे में भी हमें बहुत सी बा था अपना दोस्तों फोई थी इसके साथी दोस्तों इसका जो headquarter है ICC का जो headquarter है वो है दुबई में कहा है दोस्तों दुबई में इसका headquarter है दुबई में CEO दोस्तों है इसके साथ ही दोस्तों क्योंकि World Cup की बात हो रही है पुरुस World Cup की बात हो रही है तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि अब तक 2013 तक 13 संस्क्राफ हो चुके हैं इसके World Cup के तो इन में से सबसे ज़्यादा बार जो जीतने बानी टीम है वो कौन सी टीम है कहां की टीम है ये बात भी हमें पता होनी चाहिए तो दोस्तो अभी जो 2030 में बल्ड कप हुआ है ये बल्ड कप भी हमारी ऑस्ट्रेलिया जीती है कौन जीती भी? ओस्ट्रेलिया जीती है भारत को हराकर अर्थात भारत हम कह सकते हैं उब जोते तार रहा है तो ओस्ट्रेलिया धुरजार 30 में भी जीत गई है उससे पहले दोस्तो 1980 में जीती है 1993 में tratar 2003 में जीती है 2003 में और फिर उसके बाद 2019 का हुआ था 21 में उसे भी जीता है और 2030 में जो हुआ है इसे भी जीता है तो टोटल मिलाकर हम कह सकते हैं जो ऑस्ट्रेलिया है अब तक 6 वार कितनी वार दोस्तो सबसे जाद़ 6 वार ऑस्ट्रेलिया अब तक पुर्स किर्किट ब्ल्रक जीत चुकी है सबसे जादा च्छे बार और दोस्तो इसके साती मैं आपको बता दूँ जो हमारा भारत है भारत अब तक तक दो बार बिसकप जीत चुका है एक तो 1903 मैं दोस्तो एक तो 1903 मैं और Lifension में बल्ल कप जीच चुका है दोस्तो इस question का जो right answer हो जाएगा option नंबर बी हो जाएगा option नंबर बी will be the right answer तो दोस्तो अगर आपको question पसंद आ रहे हैं तो आप क्या करेंगे class को like करेंगे अपने दोस्तों के साथ share करेंगे और अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को पुर भारत की seven sisters के अंत्रगत कौन सा राज सामिल है और इसमें हमसे क्या पूंचा है सामिल नहीं है क्या यह आपको अच्छे से देखना है कौन सा राज सामिल नहीं है तो इस question का answer देने से पहले हमें क्या होना चाहिए इसकी जो seven sisters जो राज है यह हमें पता होने चाहिए कौ कौन से हैं दोस्तो तो दोस्तो ऐसे ही अगर मैं आपको बता दूं तो मैं आपको बता दूं हमारा अरोनाचल प्रदेश है कौन सा भी दोस्तो अरोनाचल प्रदेश है और फिर हमारा नागा लैंड है कौन सा नागा लैंड है मनीपुर है मिजोरम है और हमारा मेगालय है औ तुरुपुरा है और असम यह हमारे क्या हैं दोस्तो यह हमारे Seven Sisters राज में आते हैं तोटल साथ राज लेकिन आप देख रहे हैं पश्चिम बंगाल नहीं है तो पश्चिम बंगाली किया हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा इस question का option number B पश्चिम बंगल इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको map लेकर आया हूँ map में आप देख सकते हैं जो हमारी seven sisters राज हैं वो कौन-कौन से हैं दोस्तों step से थोड़ा बड़ा करके आप step से देख सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ मैं इसके अंदर जो राज हमारे आते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं और आप समझ गया होगे तो दोस्तों इसका explanation में मैंने आपको दिया है तो आप देख सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं next question बेहद important question अथात expected question यह जो question है इससे एक नाई question बन सकता है दोस्तो आपके exam में तो देख लेते हैं पहला question नमर 5 जो है क्या कह रहा है बर्स 2013 में physiology या medicine में नॉबल प्रुषकार किसे मिला है तो जो physiology अर्थात medicine है इसमें नॉबल प्रुषकार किसे मिला है दोस्तो तो इसका जो रांसर मैं आपको बता दूँ वो है Catalin, Carrico और Drew Bissman इन दोनों को मिला है अर्थात option number C क्या हो जाएगा right answer हो जाएगा दोस्तो अब क्योंकि दोस्तो हम Nobel Prize की बात कर रहे है तो हमें पता होना चाहिए Nobel Prize के इतिहास के बारे में क्या क्या है तो दोस्तो मैं आपको बता दू Nobel Prize है सबसे पहले जो दिया गया था 1901 में दिया गया था पहला Nobel Prize इसके साथ ही दोस्तो इसमें 6 प्रकार के Nobel Prize दिया जाते है एक तो दिया जाता है दोस्तो Medicine में दिया जाता है Physics में दिया जाता है Chemistry में दिया जाता है दोस्तो Literature में दिया जाता है और हमारा Peace में दिया जाता है Economics में दिया जाता है तो दोस्तो यह Nobel Prize कहां दिये जाते हैं उस सहर का भी नाम हमें पता होना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ हमारा जो Medicine है, Physics है Chemistry है, Literature है और हमारा Economics है, यह हमारे कहां दिये जाते हैं दोस्तों, यह जो दिये जाते है यह दिये जाते हैं Sweden में कहां दिये जाते हैं दोस्तो स्वीडन में दिये जाते हैं और एक जो पीस प्राइज है जो सांती का है कौन सा है दोस्तो जो सांती का नोबल प्राइज है वो हमारा दिये जाता है नौर्वे में कहां दिये जाता है नौर्वे में दिये जाता है तो यह आपके लिए important हो जाता दोस्तो कभी कभी पूच ले जाता है सांती का जो नौल प्रायझ है तो वह नौर्वे में दिय werd जाता है दोस्तो और बागी सारे हम तर्ध н में दिये जाता है दोस्तों आगे स्वीड़ें नीeb question. Next question क्या? Actually, इसका explanation but trick हम देख लें. जो दोस्तु, जो Nobel prize मिले हैं 2003 में 2030 में जो Nobel prize मिले हैं इनको याद करने की जो trick है वो भी हम देख लेते हैं. और मैं सारे की सारे आपको 2030 में जो Nobel prize मिलने बाले हैं 10 December को. दोस्तो इस आपको थे लब देख लेते हैं फिजक्स में पीरे ईगुश्टनी और फहरेंस क्रोज एनि एल हीलर तो दोस्तो हम इनंहीं कैसे याद करेंगे इस ट्रिक हमें पता होने है दोस्तो तो दोस्तो मैं आपको बता दू आपको इस टैप से याद कर सकते हैं orer फिजेक्स के नॉबल प्राईइज किसने वही physics speaker फेरे लिए any ने क्योंगि कुछ लोग होते हैं न सराप, P के दारू, P कर साधी के फेरे लेते हैं तो उसी प्रकार से आप याद कर सकते हैं physics speaker physics speaker फेरे लिए any ने तो दोस्तो physics से तो physics हो गया physics का नौल फिराज beaker क्या होग गए दोस्तो पीरे अगुस्टनी पीक कर सकते हैं और फेरे से याद कर सकते हैं फेरे उप्रेन क्रोज और any से N.E.L. Healer तो दोस्तों इस टैब से आप याद कर सकते हैं PHİGIC都 speaker फेरे लिए N.E.N ने तो इस टैब से आपको बहुत आसानी से याद हो जाएँगे और आप भूल भी नहीं पाएंगे दोस्तों इसके साथी अब दोस्तों देख लेते हैं Chemistry का आप कैसे याद करेंगे तो Chemistry का जो याद करने की ट्लिक है वो क्या है दोस्तों इसको हम याद कर सकते है एलेक्सी कैसे दोस्तों एलेक्सी रसीली मैंगी लाई एलेक्सी क्या लाई दोस्तों एलेक्सी रसीली मैंगी लाई एलेक्सी रसीली मैंगी लाई कीमो हो गई एलेक्सी से रसीली से हमारी क्याला हो गई दोस्तों रसीली से जो होगा दोस्तों सौरी रसीली मेंगी लाई तो मेंगी से हमारा दोस्तों हो जाएगा मौंगी जी ववेंडी और लाई से क्या हो जाएगा लुइस इ बुरुस तो दोस्तों कैमिस्ट्री में जो न एलेक्सी मैगी लाई इस टैप से आप याद कर सकते हैं एलेक्सी से एलेक्सी और मैगी से मौगी जी ववेंडी और लाई से रसीली से लुई से याद कर सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो एट्रिक होगे कैमिस्टी की दोस्तो आप हम देख लेते हैं दोस्तो फिजियोलोजी अर् को पता होगा जब कोई poison खा लेता है क्या क्या कहते हैं हंदी में बिस कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों बिस कहते हैं तो अगर किसी ब्यक्ति ने किसी आदमी ने क्या खा लिया अगर किसी मैं ने बिस पी लिया क्या पी लिया तो हम क्या करेंगे दोस्तों उससे एक केटली में उसे एक केटली में हम क्या करेंगे दोस्तों, दबाई देंगे, क्या देंगे, दबाई देंगे, जिससे कि वो दबाई खाएगा, उससे सही होगा, क्योंकि जब कोई bis खा लेगा तो वो bis man बन जाएगा मतलब poison खा लेगा तो poison को हम हिंदी में क्या कहते है bis, जो bis से आप याद कर सकते है bis man, मतलब जो bis खा लेगा, bis पी लेगा तो हम क्या करेंगे भी, केटली में रखके दवाई देंगे केटली में रखे दबाई देंगे तो दबाई से आप याद कर सकते हैं medison Agoda physiology में नोल पिराज दिया गया था बिस्मेन से याद कर सकते हैं drill wishes human को केटली से याद कर सकते हैं kaitalin karikoo तो इस से दोस्तों आप बिल्कुल कभी भी नहीं बोलेंगे और कोई बिस पी लेगा तो उसे हम केटली में क्या देंगे दवाई देंगे इस टैप से आप इसको याद कर सकते हैं दोस्तों बहुत भी आसानी से इसके साथ ही दोस्तों अब देख लेते हैं लिटरेचर लिटरेचर का नोर पिराज जान फस गई जान फस गई कि भई किसी ने साथ पढ़ लिया उससे उसकी जान फस गई तो इससे आप याद कर सकते हैं साथ से साथ और जान फस गई से जान फोसी जान फोसी को लिटरेचर अथाथ साथ में नोर पिराज मिलाता दोस्तों इसके साथ ही दोस्तो अब हम देख लेते हैं पीस जो की कहां दिये जाता है एक बार फिर से बता दूँ दोस्तो नौर्वे में ये दिया जाता है बाकी सब स्वीटन में दिये जाते हैं तो ये जो मिला है नर्गिस मुहम्मदी को मिला है किसे मिला है नर्गिस मुहम्मदी को तो आप इसको याद कर सकते हैं, नर्गिस को सांती दो, क्या भी दोस्तों, नर्गिस को सांती दो, तभी वो सही से रह पाएगी दोस्तों, तो सांती में किसे मिला है वे, नर्गिस मुहम्मदी को जो कि एरान की एक महला है, इसके सांती दोस्तों, अब हम देख लेते हैं, अर सब किसमे आती है अर्थसास्त में आती है तो गोल्ड से आप याद कर सकते हैं अर्थसास्त इसको डायेट ऐसे ही याद कर सकते हैं अग गोल्ड वाली बात आ रही है कहीं पर गोल्ड वाली बात आ रही है तो पैसा किसमें आता है भी दोस्तो अर्थसास्त में आता है तो आप इसको याद कर सकते हैं अर्शास में, जो मिला था क्लॉडिया, गोल्डिन को नॉल प्राइज मिला था दोस्तो! इस तरह से आप सारे नॉल प्राइज आसानी से टुर्ट के साथ याद कर सकते हैं जिससे कि कभी नभूल पाहें और एक्जाम में आए तो दोस्तों आप आसानी से कर पाएं तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आपसे कहना कहाँगा अगर explanation पसंद आ रहा है और आपको लग रहा है कि इससे related आपका question कोई ना कोई आपके exam में आ सकता है टेक्टिंशन T1 के टाय 2 में आ सकता है तो आप क्या करेंगे किलास को like करेंगे दोस्तों किलास को like करेंगे अपने दोस्तों के साथ share करेंगे और अगर आप channel पे नए हैं दोस्तों तो क्या करेंगे channel को subscribe जरू कर लेंगे हमारी latest video तुरन पाने के लिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं next question question number 6 ये रहा है आपके आखों के सामने निमने लिखित में से कौन सी नरत सैली दक्षिन भारत से सम्बंदित नहीं है दोस्तों कौन सी नरत सैली दक्षिन भारत से सम्बंदित नहीं है तो दोस्तों जब technician T1 का टायर बन का exam हुआ था तब मैंने एक separate video सास्तरी नरत की कराई थी एक सास्तरी नरत की एक अलग से video कराई थी साथ मिनट की थी के बलग पांच-छे साथ मिनट की एक video थी उसमें मैंने सारे की सारी सास्तरी नरत कराई थी जिससे related भी question आपके exam में आय थी दोस्तों तो वो अगर ळक्ष्ण होाई आपझे लिसी नरत है तो पता है पहलाई न statements निचे ही आथा कहाँ आता है जोटक्ष्णसzd senate को हमारा यह तो दोस्तों यह हंको पता है यह तो बॉस्ते यह थोगा पी हमारा नग्हें सकता है क्योंग ने तो यह तो दोस्तों भारत से समधित नहीं है भूर हमसे प्यूअ है दोस्तों महिन्यSam का है के राज का है महिनियटum कίν CSS क्यार्य करें और साती क्यांको से कि 上 बासि हम थे हमारे कौन सा कत ऑस फिरावारत कर न हुए कंसा है यह सुस्ति Whenever जो हमारा भतनाट्यम है वो तमिल नाडू का है और कथक जो है उत्तर भारत का है तो तमिल नाडू और केरर हमारे दक्षन भारत में पाये जाते हैं तो ये तो हमारा आंसर होगा नहीं क्योंकि हमसे पूंचा नहीं है तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा कथक कथक क्या हो जाएगा बिल्कुल right answer हो जाएगा इस question का जो कि उत्तरभारत का एक सास्त्री निरत्त है दोस्तों ठीक है इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूँ आपके मैंने लिख दिया दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं next question question number 7 यह रहां आपके सामने 108 भी भारती बिग्यान Congress का आयोजन कहां हुआ है तो इसका आयोजन कहां हुआ है यह हमसे पूचा गया है दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ इसका दो right answer हो जाएगा नागपुर महराष्ट कहां हो जाएगा नागपुर महराष्ट option number 1 कह हो जाएगा बिल्कुल right answer हो जाएगा 108 मी जो भारती बिग्यान Congress का आयोजन हुआ था वो नागपुर महराष्ट में हुआ था इसके साथ ही दोस्तों 109 भारती बिग्यान Congress का जो आयोजन होने वाला है वो कहां होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है दोस्तों हमारा पंजाब में कहां होने वाला है दोस्तों पंजाब में हमारा होने वाला है दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं next question question number 8 यह रहां आपके सामने चीनी विद्धवान हैंसोंग ने किस इस्थान पर बहुत धर्म गरंतों का अध्यन किया था यह हमसे पूछा गया है क्या पूछा गया है दोस्तों जो चीनी विद्धवान हैंसोंग थे जो चीन से आये थे इनों ने बहुत धर्म गरंतों का अध्यन किस इस्थान पर किया था यह हमसे पूछा गया है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो हमारे हैंसोंग थे एक चीनी यात्री थे जो कि हमारे भारत में आये थे कहा आये थे भी भारत में आये थे लेकिन एक कव होना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बता दू 629 इसवी में ये हर्सबर्धन के सासनकाल में आये थे हर्सबर्धन के सासनकाल में ये भारत आये थे दोस्तों ठीक है फिर ये जब भारत आये थे तो इनों ने लगो 15 साल भिरमन किया कितने 15 सालों तक हमारे देश में रहे थे और इनों ने एक क्या किया था बहुत धरम गरंथों का अध्धिन किया था और एक यात्र ब्रितांत इनका लिखा हुआ है यात्र ब्रितांत में इनका भ्रमन पता चलता है कौन सा है C.U. की C.U. की नाम का एक प्रिसिद भ्रह्मन ब्रतांथ है जिससे हमें पता चलता है कि हैंसोंग जो चीनी विद्धुआन थे हमारे देश में आये थे और बहुत धर्म गरंथों का अध्धिन किया था और ये किस इस्थान पर किया था ये भी C.U. की में लिखा है ये लिखा है बिजय बाड़ा में कि दोस्तों इन्होंने बिजय बाड़ा में बहुत धर्म गरंथों का अध्धिन किया था कहां किया था दोस्तों बिजय बाड़ा में इन्होंने बहुत धर्म गरंथों का दिन किया था चीनी विद्धवान हैंसॉंग ने ओप्सिन नमबर डी के हो जाएगा इस कोस्चिन का बिल्कुल राइट आंसर होने बाला है दोस्तो। अब आगे बढ़ते हैं next question यह रहा इसका explanation अब next question देख लेते हैं यह रहा आपके सामने दोस्तों देख लेते हैं निमने लिखित मेंसे कौन सा तत्व बेकिंग पौडर के रासायनिक संग्ठन में नहीं होता है तो दोस्तों बेकिंग पौडर की रासायनिक संग्ठन में जो तत्प नहीं होता है वो हमें बताना है कौछ बताना है कौछ ऑबएंजे अर्शिंग या फैनलग व्यूता होता है जिसका फॉर्मुलीला किया वियौनवने विय। गोडा तो डेख सकते हैं आप मेन इसतिके राशा relatively जो सूत है इसमें कौन कौन से तत्प आते हैं और कौन से नहीं आते हैं जो नहीं आता होगा भही इसका क्या होगा राइट आंसर होगा क्योंकि इसमें नहीं वाला हमसे पूछा गया दोस्तों तो कार्बन कार्बन तो भही है यह तो कार्बन आप देख सकते हैं कार्बन है न नाइट्रूजन तो है नहीं वही तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B हो जाएगा option number B क्या हो जाएगा दोस्तो बिलकुल right answer हो जाएगा इस type की question भी आपके एक चाम में आये थे और फिर से आएंगे दोस्तो तो दोस्तो अब देख लेते हैं question number 10 question number 10 देख लेते हैं क्या कहा रहा है दोस्तो फरीद खान को किस बर्स फरीद खान को किस बर्स सेर्चाहा की उपादी से सम्मानित किया गया था दोस्तो तो दोस्तो मैं आपको बता दूं जो फरीद खान थे जो हमारे फरीद खान थे उन्हें सेर्चाहा की उपादी से समानत किया गया था कब ये किया गया था दोस्तो एक युद्ध हुआ था चौसा का युद्ध है आ जाता है कही बार एकजाम में चौसा का युद्ध जो हुआ था वो हुआ था 26 जून कब हुआ था दोस्तो 26 जून 1549 में हुआ था 26 जून 1549 में युद्ध हुआ दोस्तो फरीद खान अर्थात सेर सहां के बीच हुआ था अर्थात आप पहले कह सकते हैं फरीद खान के बीच हुआ था फरीद खान और किसके बीच हुआ था दोस्तो फरीद खान और हुमाईयों के बीच हुआ था जिसमें फरीद खान जीत गए थे फरीद खान ने क्या की थ उम्हें हुमाईओं को हरा कर 26 Jan 191549 को जब इन्होंने विजय प्राप्त कर ली तो इन्हें एक उपादी चो सम्मानिद किया गय था वो कौनसी उपादी थी भी सब्सक्राइब नकिस ने पहले दोस्तो सो दोस्तूव इसका mieszk आप देख सकते हैं और दोस्तो आस्त की वीडियो अगर आपको पसंद आई यह एक सक्षमीर अम्स題 पसंद आई और होगा हमाई लेटेस वीडियो तुरंध पालने के लिए सो थैंक यू दोस्तो